हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Varun Chitra, StudyQuick पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में quant की Strategy देने जा रहा हूँ, कैसे आप उस Strategy को फॉलो करके ईजिली 35 आउट ऑफ 35 मार्क्स ला सकते हैं। क्या आपका डेली बेसिक टारगेट रहना चाहिए, क्या आपका शेड्यूल होना चाहिए, कैसे आपको पढ़ना है, और इस वीडियो में आपको फ्री सोर्स भी मैं प्रोवाइड कराने वाला हूँ, कैसे आप फ्री में क्यूज देके अपनी प्रैक्टिस को एनहेंस कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आपके सामने मेरा Score card है, ये ibps po mains का है जो कि मैंने फरवरी में दिया था 2021 के अंदर, ठीक है। इसमें मैंने मेंस क्वालिफाई कर लिया था, मेरे 83.63 मार्क्स हैं और कट ऑफ थी 83.50, मैंने जनरल से दिया था, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपनी स्पीड को तेज करें quant के अंदर। इसके अंदर मेरे quant में मार्क्स थे 23.75 और देखिए कट ऑफ कितनी गई है, 8.75 ओनली। आपको पता होगा ibps po mains का जो quant आती है वो बहुत टफ आती है, ठीक है। ये स्कोर लाना भी बहुत अच्छी बात मानी जाती है। अब मैं बताता हूँ मैं यहाँ तक कैसे पहुँचा। यहाँ तक पहुँचने के लिए आपको पहले pre क्वालिफाई करना पड़ेगा। pre क्वालिफाई जब ही होगा जब आपकी स्पीड अच्छी होगी। स्पीड अच्छी मतलब आपकी कैलकुलेशन अच्छी होगी। तो इस वीडियो में हम वही डिस्कस करने जा रहे हैं कि कैसे आप अपनी स्पीड को फास्ट कर सकें। ये कुछ डेली बेसिक टारगेट हैं जो आपको कंप्लीट करने होंगे, उसके बाद डेफिनेटली आपकी स्पीड बहुत तेज़ हो जाएगी, ठीक है। अगर आपको प्रूफ देखना है मेरी स्पीड का तो मैंने एक वीडियो डाला हुआ है इसके अंदर टाइमर के साथ, आप वो देख सकते हैं, ठीक है। इसी में मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में मैं आपको दे दूंगा उस वीडियो का लिंक, आप जाके देखिए मैं कैसे 12 मिनट में मैं कैसे 12 मिनट में 25 मार्क्स ला रहा हूँ। 12 मिनट में मैं कैसे pre के अंदर, pre की बात कर रहा हूँ, pre के अंदर मैंने 12 मिनट में आप सबको भी करके बताया, आप भी ला सकते हैं। 12 मिनट में आप 25 मार्क्स इजीली ला सकते हैं, ठीक है। और हो सकता है इससे भी कम ले आए। अभी मैं आपको समझाते हुए उसमें वीडियो बना रहा था तो मेरे हो सकता है मैं इससे कम में भी ले आता, ठीक है। अब आपके पास कितना बचा, आपके पास बचे 8 मिनट और आपको करने थे सिर्फ 10 क्वेश्चन अर्थमेटिक के। आप चाहो तो 8 मिनट में 10 के 10 कर लो, नहीं तो 8 कर लो, फिर भी आपके 30 प्लस मार्क्स तो आएंगे ही आएंगे pre के अंदर। और मैथ्स के अंदर pre के अंदर 35 मार्क्स लाना और 30 प्लस मार्क्स लाना बहुत ही अच्छी बात मानी जाती है। SBI clerk की बात कर रहा हूँ मैं, SBI clerk के हिसाब से ही मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और ये वीडियो अगर आपने एक बार pre की कैलकुलेशन स्पीड तेज कर ली तो आपको ये आगे तक हेल्प करेगी। तो चलिए चलते हैं आगे, देखते हैं वीडियो में क्या है। देखिए मैंने यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है मंडे टू सैटरडे, मतलब मंडे टू सैटरडे आपको ये पूरा जो भी लिखा हुआ है फॉलो करना है, मैं भी बताऊंगा कैसे करना है। और Monday Wednesday Friday alternative day पे आपको ये फॉलो करना है, मैं भी बताऊंगा कैसे करना है। ट्यूसडे थर्सडे सैटरडे पे आपको ये फॉलो करना है, ठीक है। अभी पहले मैं बात करता हूँ बेसिक कैलकुलेशन की या फिर डेली कैलकुलेशन की। अभी मैं डेली कैलकुलेशन के बारे में बताता हूँ। देखो मैंने मंडे से सैटरडे इसलिए लिखा है, कभी कभी आपका एक दिन हो सकता है छूट जाए, या आप संडे को अपने मन से कुछ पढ़ना चाहो, अपने मन की कुछ प्रैक्टिस करना चाहो तो वो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। अगर आप चाहो तो मंडे टू संडे भी कर सकते हो, बहुत ही अच्छा रहेगा, जैसे आपको सही लगे, पर मंडे टू सैटरडे तो करना ही करना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए डेली कैलकुलेशन की बात कर रहा हूँ तो सबसे पहले अगर आप मैथ को स्टार्ट कर रहे हैं, अगर आप QUANT को स्टार्ट कर रहे हैं, तो सबसे पहले आपको टेबल लर्न करने हैं, टेबल लिखने हैं पेपर के ऊपर। एक पेपर लेके बाकायदा टेबल लिखने हैं। 12 तक तो आई होप सबको याद ही होंगे, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 का तो आता ही है। तो आपको 12 से लेके 19 तक ऐसे इसके नीचे टेबल लिखने हैं। एक पेपर लेके उसके अंदर टेबल लिखने हैं, भले ही आपको याद नहीं हो, एक बार देख के लिखो, 2 दिन देख के लिखो, 3 दिन देख के लिखो, 4 दिन देख के लिखो, अपने आप आपको लर्न हो जाएंगे, ठीक है। लिखते लिखते ही आपको याद हो जाएंगे। ये तो हो गया आपका टेबल का, टेबल तो लिखने हैं। उसके बाद सेम ऐसे ही जैसे आपने टेबल लिखा ऐसे ही आपको स्क्वायर रूट लिखने हैं। कम से कम आपको 50 तक तो स्क्वायर रूट याद होने चाहिए, ठीक है, 50 तक तो स्क्वायर रूट याद होने चाहिए, ठीक है। ये हो गया आपका स्क्वायर रूट का भी काम। अब चलते हैं हम क्यूब रूट पे। क्यूब रूट आपको 20 तक तो लर्न होने ही चाहिए, 11 से लेके 20 तक, 10 तक तो सबको आते ही होंगे, 11 से लेके 20 तक आपको क्यूब रूट याद होने चाहिए। फ्रैक्शंस वैल्यू याद होनी चाहिए। फ्रैक्शंस वैल्यू कैसे याद होनी चाहिए मैं बता देता हूँ। वन बाय वन से लेके, वन बाय वन का क्या होता है 100%, ऐसे ही वन बाय टू का क्या होता है 50%, वन बाय थ्री का क्या होता है 3.33%। ऐसे करते हुए आपको वन बाय ट्वेंटी तक जाना है। वन बाय ट्वेंटी तक आपको सारी फ्रैक्शन वैल्यू याद होनी ही चाहिए, ठीक है। ऐसे करते हुए आपको वन बाय ट्वेंटी तक जाना है। One by four, one by five, one by six, सबकी फ्रैक्शन वैल्यू आपको पता होनी चाहिए, टिप्स पे याद होनी चाहिए, तभी आपकी बेसिक कैलकुलेशन फास्ट होगी और आप दूसरों से आगे निकल पाएंगे, ठीक है। ये तो हो गया आपका यहाँ तक का। ये तो आपको करना है सब कुछ करने से पहले, सब कुछ स्टार्ट करने से पहले। मैं सिर्फ मैथ की बात करूँ, जब भी आप सोच रहे हैं ये टाइम मैं मैथ्स के लिए दे रहा हूँ, तो उसको स्टार्ट करने से पहले आपको ये सारी चीज़ें प्रैक्टिस कर लेनी है। इसमें मुश्किल से आपको आधा घंटा लगेगा, 30 मिनट लगेंगे मुश्किल से, अगर आप बिगिनर हैं तो। फिर धीरे धीरे ये 20 मिनट होगा, फिर ये 10 मिनट होगा, फिर ये 5 मिनट में ही हो जाएगा, फिर ये 2 मिनट में हो जाएगा। मैं आपको करके दिखाऊंगा अगर आपको यकीन नहीं होता है कि कैसे अपन इसको याद हो तो जल्दी कर सकते हैं। मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा, उसके अंदर मैं कुछ ट्रिक्स भी बताऊंगा इन सबको याद करने की और कैसे इनको कम टाइम में अपन कर सकते हैं डेली बेसिस पे। डेली बेसिस पे करेंगे, अच्छे से करेंगे, माइंड में स्टोर हो जाएंगे, हमेशा याद रहेंगे। चलिए फिर आपको क्या करना है, सिंप्लीफिकेशन के 20 क्वेश्चंस करने हैं। अच्छा, अब ये जो क्वेश्चंस करने हैं, प्रैक्टिस करनी है, ये कहाँ से करनी है, ये जो प्रैक्टिस करनी है इसके लिए मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपको बताने वाला हूँ फ्री सोर्स, बिल्कुल फ्री सोर्स बताने वाला हूँ, ठीक है। फ्री सोर्स होंगे, वहाँ से आप कैसे क्विज दे सकते हैं, कैसे अटेम्प्ट कर सकते हैं, कैसे आप अपनी प्रैक्टिस को तेज कर सकते हैं, ठीक है। आपको ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं, कंटेंट कहाँ से मिलेगा, कहाँ से प्रैक्टिस करें, मैं सब इस वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा था आपको सिंप्लीफिकेशन के कितने क्वेश्चन करने हैं, ट्वेंटी क्वेश्चन करने हैं सिंप्लीफिकेशन के, ठीक है। आपको अप्रोक्सीमेशन के भी ट्वेंटी क्वेश्चन करने हैं, क्वाड्रिक के टेन करने हैं, नंबर सीरीज दोनों मिसिंग और रॉन्ग दोनों के दस दस क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। डाटा इंटरप्रिटेशन आपको तीन सेट करने हैं, तीन सेट pre लेवल के, ये pre लेवल के हैं, pre लेवल के आपको तीन सेट करने हैं, ठीक है। ये तो रहा आपका मंडे से लेकर सैटरडे का शेड्यूल। अब चलते हैं अपन अल्टरनेटिव डे पे। अब अपन यहाँ पे बात कर रहे हैं अरिथमेटिक की, ठीक है। ये अपन अरिथमेटिक की बात करने जा रहे हैं, या फिर आप इसको वर्ड प्रॉब्लम कह लो, ठीक है, अरिथमेटिक और वर्ड प्रॉब्लम। अब इनको आपको कैसे करना है, देखो जो मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं ना, उनको उसी दिन लेना है साथ में और इनको इसी दिन लेना है साथ में। इसके कुछ रीज़न है, मैं रीज़न बता देता हूँ। देखो टाइम एंड वर्क करेंगे, टाइम और वर्क की तरह ही होता है पाइप एंड सिस्टम, और पाइप एंड सिस्टम अगर आप करेंगे तो ये दोनों एक ही तरह के क्वेश्चंस होते हैं, इसमें करीब करीब एक तरह का आता है, ठीक है। सी I S I करना है, ये रेशियो बेस्ड होता है, एजेस करना है, रेशियो प्रोपोर्शन करना है। अगर मैंने इसमें कुछ टफ डाला है तो इसमें मैंने इजी भी डाला है, ऐसे ही मैंने इसमें अगर कुछ टफ डाला होगा तो इसमें भी कुछ ईजी डाला होगा। तो बहुत ही मैंने इसको सोच के बनाया है कि कैसे आप करेंगे, आपके माइंड में स्ट्रेस कम पड़े और आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो। अब आपको इसके कितने कितने क्वेश्चन करने हैं, देखो आपको पांच क्वेश्चन तो मिनिमम करने ही चाहिए, ठीक है। फिर आपके पास टाइम बच रहा है, टाइम है तो आप पांच क्वेश्चन से ज़्यादा कर लो, ठीक है, पर आपको पांच क्वेश्चन तो मिनिमम करने चाहिए। टाइम एंड वर्क के, पाइप एंड सिस्टम के, एस I C I के, एजेस के, रेशियो के, इनके भी क्वेश्चन कहाँ से मिलेंगे मैं अभी सब बता दूंगा आपको। अब ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे, एक दिन छोड़ के एक दिन आपको टाइम स्पीड डिस्टेंस लेना है, बोट एंड स्ट्रीम लेना है, ये दोनों एक जैसे टॉपिक होते हैं इसलिए साथ में रखें। प्रॉफिट एंड लॉस लेना है, मिक्सचर एलिगेशन लेना है और पार्टनरशिप लेना है। पार्टनरशिप ईजी होता है इसलिए इस दिन में मैंने ये रख दिया, ठीक है। सबसे पहले आपको ये करना है, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद आपका स्टेप होना चाहिए ये और फिर ये। डे के हिसाब से आप डिसाइड कर लेना कौन सा डे है, उस हिसाब से आप इसको कर लेना। संडे के दिन आप अपने हिसाब से करो, जो आपको वीक लग रहा है ज़्यादा आप उसको टाइम दो, ठीक है। नहीं तो आप संडे को भी सेम ये फॉलो कर सकते हो। तो ये तो हो गई हमारी बात किसको कैसे करना है। अब चलते हैं फ्री के सोर्स क्या है, ओके। अब देखिए ये है फ्री प्रैक्टिस सोर्सेज। अब आपको फ्री में प्रैक्टिस कहाँ से करनी है अच्छे से, ठीक है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, मैं सब बता रहा हूँ क्या करनी है। Table, square, cube and fraction value, ये तो आपको मिल ही जाएंगे, ये आप खुद लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद मैं बात कर रहा हूँ सिंप्लीफिकेशन के, अप्रोक्सीमेशन के, क्वाड्रिक, मिसिंग, रॉन्ग, ये सब कहाँ से मिलेंगे। तो देखो ये सब पांच आपके सोर्स हैं, इन पांचों से आपको मिल जाएंगे। कैसे, देखो पहला सोर्स है अपना प्रैक्टिस मॉक फ्री क्विजेस, मैं बताऊंगा कौन से कैसे आपको देने हैं, ठीक है। उसके बाद है अड्डा टू फोर सेवन फ्री क्विजेस, और ये कहाँ मिलेंगे, कैसे ढूंढने, मैं ये भी आपको बताऊंगा। उसके बाद है स्मार्ट कीरा, स्मार्ट कीरा में कहाँ पे मिलेंगे प्रैक्टिस क्वेश्चन।
गाइडली के प्रैक्टिस क्विज कहाँ से मिलेंगे। डेली आपको एक मॉक टेस्ट तो ज़रूर देना है, उससे आपको टाइम प्रेशर का पता चलेगा, टाइम लिमिट में कैसे बनाना है, आपके ऊपर टाइम रहेगा। अच्छा, ये क्विज से प्रैक्टिस करने के लिए मैं क्यों कह रहा हूँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि सामने घड़ी चलती रहेगी, क्विज में घड़ी चलती रहती है, आपको टाइम प्रेशर में करने की आदत पड़ेगी। इसलिए मैं कह रहा हूँ टाइमर के साथ दीजिए, जो भी कोई चीज़ कर रहे हैं आप टाइमर के साथ करो, ठीक है। टाइमर से क्या होगा, आपको पता चलेगा आप कितनी जल्दी कर पा रहे हैं, कितनी धीरे कर पा रहे हैं, ठीक है। तो ये तो थी पूरी अप्रोच। अब मैं बता देता हूँ फ्री प्रैक्टिस चीज़ें आपको कहाँ कहाँ कैसे मिलेंगी। चलिए चलते हैं। अब आप गूगल पे डालेंगे प्रैक्टिस मॉक, उसकी वेबसाइट खुलेगी, उसका होम पेज ही आ जाएगा आपके सामने, ठीक है। अब आपको यहाँ पे कहाँ पे जाना है, देखो मैं बता देता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है देखो सबसे ऊपर फ्री क्विजेस। आप जैसे ही लॉगिन करेंगे उसके बाद यहाँ पे फ्री क्विज करके एक यहाँ पर आइकन आ रहा होगा, ठीक है। अब आप इस पर क्लिक कर दीजिए, ये फ्री क्विज पे क्लिक कर दीजिए। अब आपके सामने क्विज खुल जाएंगे, ठीक है। ये देखिए क्विज खुल गए यहाँ पर। यहाँ पे देखिए quant का क्विज खुल गया, रीजनिंग का खुल गया, इंग्लिश का खुल गया, करंट अफेयर्स का खुल गया। ओके, ये टॉपिक वाइज क्विज है, आपको टॉपिक वाइज पढ़ना है। देखिए अब अपन को कैसे पढ़ना है, इसमें से कैसे हमारे को क्वेश्चंस करने हैं, कैसे प्रैक्टिस करनी है। देखिए ये ये जैसे ही आपका क्विज खुल गया तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चंस यहाँ पे ये आपके खुल गए, ये देख रहे हैं आप। अब इसमें देखिए इसकी बहुत अच्छी खासियत ये है, ये पहले ही ऊपर लिख देगा किसका क्विज है। देखो डीआई करती है तो डीआई का ये रहा क्विज, हर एक क्विज में दो डीआई तो होगी, दो डीआई के सेट होंगे, तो आप यहाँ से करिए। वर्ड प्रॉब्लम है, अभी आपको सिर्फ कैलकुलेशन पार्ट करना है, तो कैलकुलेशन पार्ट के लिए simplification, approximation, number series, equation comparison, मतलब क्वाड्रिक इक्वेशन, ठीक है, ये क्वाड्रिक है यहाँ पर, तो यहाँ से आप ये कर सकते हैं। इसको छोड़ दीजिए, अभी इसको छोड़ दीजिए, यहाँ पे सिंप्लीफिकेशन दे रखे हैं, ठीक है। ऐसे आप इजीली यहाँ से अपनी प्रैक्टिस को अच्छे से कवर कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे देखिए सबका अलग अलग यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है, D I prelims, number series, ऐसे आप इन क्यूज को दीजिए, ठीक है। इसके बाद इसके अंदर आपको ये एनालिटिक्स भी बता देगा और सॉल्यूशंस भी बता देगा, ठीक है। ये तो हो गया प्रैक्टिस मॉक। अब मैं आपको नेक्स्ट बताता हूँ। अब आप गूगल पे टाइप करेंगे अड्डा टू फोर सेवन, अड्डा टू फोर सेवन टाइप करते ही आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा, अड्डा टू फोर सेवन, ठीक है। इसके होम पेज में आइए आप, इसके होम पेज में आके आप नीचे स्क्रॉल करो, नीचे स्क्रॉल करो, नीचे स्क्रॉल करो, नीचे और नीचे स्क्रॉल करो। अब देखो यहाँ पर आपको है ना ये ऑल करके दिख रहा होगा, ये ऑल, यहाँ पर इसमें छोटा एक यहाँ पे डॉट दिया हुआ है, इसको क्लिक करो। यहाँ पे देखो current affairs, daily quiz, job alert, article. अपन को डेली क्यूज पे जाना है, ये डेली क्यूज पे आ गए। अब देखो यहाँ पे डेली क्यूज दिए हुए हैं, मेमोरी बेस्ड, जनरल अवेयरनेस, ठीक है, सबके दिए हुए हैं। अपन को तो सिर्फ कैलकुलेशन पार्ट ढूंढना है सबसे पहले। तो देखो डायरेक्शन सेंस, SBI clerk, ये रीजनिंग का हो जाएगा।
memory based. तो ऐसे करके आप यहाँ पे डेली क्यूज ढूंढ सकते हैं। यहाँ से आप आगे नेक्स्ट नेक्स्ट करके यहाँ से भी आप क्यूज दे सकते हैं। ये सब फ्री मटेरियल है, ठीक है। यहाँ से आप अपनी प्रैक्टिस करिए। ओके, ये हो गया आपके दो सोर्स। अब चलते हैं तीसरे सोर्स के ऊपर। अब देखिए, आपने जैसे ही गूगल पे टाइप करा स्मार्ट कीड़ा, तो आपके सामने ये होम पेज खुल जाएगा। फर्स्ट लिंक पे जाते ही ये स्मार्ट कीड़ा दे रखा है, ये होम पेज है, ठीक है। इन्होंने यहाँ पर quant, रीजनिंग और इंग्लिश सबका अलग अलग सेक्शन दे रखा है। अपन को quant की बात करनी है तो अपन quant पे चलते हैं। इसको मैं अंदर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए, ये आपके सामने quant खुल जाएगा। अब quant के अंदर आप गए, ठीक है, तो आपने देखा यहाँ पर आप गए, आपने देखा यहाँ पे सब कुछ देखो गिवन है। यहाँ पर अलग अलग चीज़ आपको ऊपर इन्होंने सब लिख के बता रखा है। ये डाटा इंटरप्रिटेशन का है, ये क्वाड्री इक्वेशन का क्यूज है, ये अप्रोक्सीमेशन का है, ठीक है। और आप देख लो सिंप्लीफिकेशन का ये रहा, नंबर सीरीज का ये रहा। तो यहाँ से भी आप अपनी प्रैक्टिस को अच्छे से कर सकते हैं। एक मैं आपको खोल के भी बता देता हूँ इसमें क्या कैसे दे रखा है। देखो मैं सिंप्लीफिकेशन खोल लेता हूँ। ये आपने सिंप्लीफिकेशन खोला, ये लेवल वन की बात कर रहा है, ये आपने खोल लिया, ये आपके सामने क्यूज आ गए, ठीक है, ये क्यूज आ गए आपके सामने। अब आप यहाँ से ऑप्शन टिक कर दीजिए, सोल्यूशन देख लो, एक्सप्लेनेशन देख लो, ये इसका एक्सप्लेनेशन है, ठीक है। ऐसे आप यहाँ से अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। आपके पास तीन फ्री के सोर्स हो गए। अब चलते हैं चौथे सोर्स पे। ये आपका फोर्थ सोर्स है, बहुत ही अच्छा सोर्स है। अब आप इसमें जैसे ही गूगल पे लिखेंगे Guidely, okay, Guidely practice mock, या आप गाइडली भी लिखेंगे तो आपके सामने सबसे पहला जो लिंक आएगा उसके अंदर आप गाइडली खोल लो, ये आपका होम पेज आ जाएगा। इस तरह से आपका होम पेज दिखेगा, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको देखो, आपको नीचे स्क्रॉल करना है। इसमें ये नीचे स्क्रॉल करा मैंने, मैं इस नीचे स्क्रॉल कर रहा हूँ, नीचे स्क्रॉल कर रहा हूँ, देखो यहाँ पर ये आपके सामने आ जाएगा, प्रैक्टिस क्यूज लिखा हुआ, प्रैक्टिस क्यूज लिखा हुआ आ जाएगा। आप यहाँ पे प्रैक्टिस क्यूज पे जाओ, ठीक है। इसको मैं ओपन करने जा रहा हूँ, इसको मैंने ओपन कर दिया, ठीक है। इसको ओपन करते ही आप पहले बैंकिंग इंश्योरेंस का दे रहे हो तो बैंकिंग इंश्योरेंस चूज कर लो, ठीक है। यहाँ से आप देख लो quant का, यहाँ से मैं quant को क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। जैसे ही मैंने quant को क्लिक करा तो यहाँ पे मेरे देखो क्यूज खुल गए। SBI clerk prelims के ऊपर बेस्ड क्यूज है, SBI clerk prelims के ऊपर बेस्ड क्यूज है, डे है 61, ठीक है। इसके अंदर आपको मिक्स क्यूज मिलेंगे। आप प्रैक्टिस करते समय इसको भी यूज़ कर सकते हो। बहुत ही अच्छे सोर्स बता रहा हूँ मैं, सारे फ्री हैं, ठीक है। एक मैं इसको खोल के भी दिखा देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैंने ये खोला डे 62, अभी आपको लॉगिन करना पड़ेगा। जैसे आप लॉगिन करेंगे तो ये क्यूज आपका खुल जाएगा। तो ये हो गया आपके चार सोर्स, ठीक है। अब जो लास्ट सोर्स अपना बच रहा है वो है एसटी। अब एसटी आपने कोई ना कोई एक पैक खरीद रखा होगा, आप उसमें से डेली एक एसटी दीजिए। अब आप एसटी देंगे तो एसटी के अंदर 35 क्वेश्चन आएंगे, ओके, quant में। तो उसमें से अर्थमेटिक निकाल दो, दस, दस अरिथमेटिक निकाल दो, ठीक है। उसके बाद जो आपके बच रहे हैं 25 क्वेश्चन, वो सारे आपके कैलकुलेशन के होंगे, डीआई के होंगे। अगर आप ऐसे प्रैक्टिस करते हैं तो आप श्योरली SBI clerk का जो pre होने वाला है उसमें आप 25 मार्क्स इजीली ले आएंगे सिर्फ और सिर्फ 12 मिनट में, सिर्फ और सिर्फ 12 मिनट में, ठीक है।
बारह मिनट में आप इजीली पच्चीस मार्क्स ला सकते हैं। उसके बाद जो आपके आठ मिनट बचे उसके अंदर आप अर्थमेटिक करिए, प्रॉब्लम बेस्ड को करिए, उसकी प्रैक्टिस करिए, ठीक है। तो ये Strategy मैं अपनाता हूँ, मैं रोज़ ऐसे प्रैक्टिस करता हूँ। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, और अगर आपको ये मेरी Strategy अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe.